नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण के अनुसार मनुष्य के जीवन में अच्छा समय आने से पहले उसे कुछ ऐसे संकेत मिलते हैं जो उसे यह एहसास दिलाते हैं कि उसके जीवन से अब निराशा समाप्त होने वाली है, उसके बुरे समय का अब अंत होने वाला है और उसके अच्छे दिन अब शुरू होने वाले हैं। इनमें से कई संकेत साधारण से होते हैं, लेकिन हम उन पर गौर नहीं करते हैं या हम उन्हें समझ नहीं पाते हैं। कुछ संकेत तो ऐसे होते हैं जो हमें रात्रि के समय या आधी रात में अचानक से मिलते हैं। शायद आपके साथ भी ऐसा कई बार हुआ होगा, लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया होगा और आपने उस मौके को अपने हाथ से गवा दिया होगा। दोस्तों, पुरानी कहावत है कि जब भी भगवान अपने किसी भक्त पर प्रसन्न हो जाते हैं तो उसके जीवन में उसे धन संपत्ति की कभी कमी महसूस होने नहीं देते। उस पर ऐसी कृपा बरसाते हैं कि उसे उसके जीवन में हर पल कामयाबी मिलती रहती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, भले ही मनुष्य पर उसका भाग्य मेहरबान हो, परंतु मनुष्य को पुरुषार्थ करना आवश्यक है, क्योंकि सामने पड़े खजाने को उठाने के लिए भी पुरुषार्थ की दरकार होती है। इसलिए भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, भले ही मनुष्य का भाग्य कितना ही प्रबल क्यों न हो, उसे कर्म तो करना ही पड़ता है। इसलिए जब भी आपको जीवन में ऐसे कोई संकेत मिले तो उन संकेतों को समझकर आप पुरुषार्थ अवश्य करें। ईश्वर की कृपा से आपका भाग्य उदय अवश्य ही होगा और आप उन्नति अवश्य करेंगे। लेकिन दोस्तों, क्या आपको पता है, भगवान भी व्यक्ति को कामयाब होने से पहले कुछ संकेत तो जरूर देते हैं और कुछ लोगों को इसके बारे में पता न होने के कारण वे उसे समझ नहीं पाते हैं। पुराणों के अनुसार जब किसी व्यक्ति के अच्छे दिन आते हैं तो भगवान उसे तीन संकेत देते हैं। इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे तीन संकेतों के बारे में। अगर आपको भी ऐसे संकेत मिले तो आप उन्हें नजरअंदाज बिल्कुल भी ना करें और इन संकेतों को समझकर उसी के अनुरूप कार्य करें। आपको जीवन में सफलता और कामयाबी अवश्य मिलेगी। तो आइए जान लेते हैं कौन से है वो संकेत। पर उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देख सके। साथ ही वीडियो को एक लाइक करना ना भूले। सबसे पहला संकेत, रात को अचानक नींद खुलना। दोस्तों, अगर किसी मनुष्य की नींद अचानक रात के 3 से 5 बजे के बीच खुलती है तो इसे साधारण बात नहीं मानना चाहिए, क्योंकि यह बहुत ही शुभ संकेत है। ऐसा माना जाता है कि रात्रि के आखिरी प्रहर 3 बजे के बाद देवी देवताओं की शक्तियां जागरूक हो जाती है, जो आपसे बहुत कुछ कहना चाहती है। ऐसे में आपका कई दिनों से रात्रि के 3 बजे जागना आपके जीवन में होने वाले बदलाव का संकेत है। आपका बुरा समय अब समाप्त होने वाला है और आपने जो भी देवी देवताओं से मांग की है वह पूर्ण होने वाली है। यह दोस्तों संकेत है कि आप अपने जीवन में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दूसरों की मदद कर रहे हैं, आप किसी के साथ कपट व्यवहार नहीं करते हैं, आप सभी का भला चाहने वाले व्यक्ति हैं। इसलिए भगवान आपकी इस पूजा से प्रसन्न है और आपकी झोली को वह कभी खाली जाने नहीं देंगे। इसलिए जब भी आपकी नींद रात्रि के 3 बजे खुले तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप अवश्य करें और ध्यान लगाकर ईश्वर से प्रार्थना करें।
दूसरा संकेत, दोस्तों अगर आपको सपने में ऊंचे पर्वत या बहते हुए झरने या किसी पवित्र नदी के दर्शन होते हैं और आप उस नदी का पानी पीते हैं तो यह बहुत ही अच्छा संकेत माना गया है। पर्वतों, नदियों और झरनों का संबंध स्वर्ग से जोड़कर देखा जाता है। प्रकृति की ये चीजें सदा ही आनंद प्रदान करने वाली है, इसलिए अगर आपको भी सपने में इनके दर्शन होते हैं और आप इनका जल पीते हैं तो ये बहुत ही शुभ संकेत है। यह आपके जीवन में आने वाले धनप्राप्ति के अवसरों को दर्शाता है। अगर आपको भी ऐसा संकेत मिलता है तो इसे नजरअंदाज ना करें। तीसरा संकेत, शास्त्रों के अनुसार अगर सपने में देवी देवताओं के दर्शन होते हैं तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि दोस्तों सपने में देवी देवताओं का दर्शन होना आम बात नहीं है। इसके लिए बहुत ही मजबूत इच्छा शक्ति और मनोबल की आवश्यकता होती है। साधारण और कमजोर दिल वाले लोगों को सपने में भगवान के दर्शन नहीं होते हैं। जो व्यक्ति हिम्मत वाले हैं, जो मेहनत करने वाले हैं और जो कभी दूसरों पर अन्याय नहीं करते हैं और अन्याय कभी सहन नहीं करते हैं, ऐसे ही लोगों को सपने में ईश्वर के दर्शन होते हैं। अगर आपको सपने में आपके इष्ट देव के दर्शन होते हैं तो यह अत्यंत लाभकारी माना जाता है। अगर सपने में भगवान श्री कृष्ण के दर्शन हो जाए तो व्यक्ति का भाग्य ही बदल जाता है। उसके जीवन में धन धान्य, संपत्ति और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। ऐसे व्यक्ति को कामयाबी चुटकी भर में हासिल हो जाती है। लेकिन यह भी बात ध्यान में रहे कि इन सपनों के बारे में कभी दूसरों को कभी न बताएं। तो दोस्तों, ये थे वह संकेत जो हमें भगवान अच्छा समय आने से पहले देते हैं। अगर आपको भी ऐसे सपने आते हैं तो इन सपनों के बारे में कभी किसी को ना बताएं और कमेंट में भी ना बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।